दारिद्र दुख दहनाय नमः शिवाय दारिद्र रूपी दुख का नाश करने वाली भगवान शंकर को मेरा नमशकार है प्रियश्रूताओं, महर्शी वशिष्ट द्वारा रचित यह दारिद्र दहन शिव स्तोत्र जो कोई पढ़ता अत्वा सुनता है उसके सभी रोग नश्ट हो जाते हैं वह शेग्र ही सभी संपत्तियों को प्राप्त कर लेता है पुत्र पौत्र आधी की वृद्धी होती है तथा जो कोई भी तीनों संध्याओं में इसका पाठ अत्वा श्रमण करता है वह इस लोग के सभी सुखों को भोग कर अंत में स्वर्ग लोग की प्राप्ति करता है तो आईए दरिद्र रूपी दुख का नाश करने वाले भगवान शंकर का ध्यान करते हुए यह दरिद्र दुख दहन शिव स्तोत्र शुरू करते हैं प्रीम से बोलिए जय शिव शंकर जो विश्व के स्वामी हैं नर्क रूपी संसार से उधार करने वाले हैं कानों से श्रवन करने में अम्रित के समान नाम वाले हैं जो अपने भाल पर चंद्रमा को आभूशन रूप में धारन करने वाले हैं करपूर की कान्ति के समान धवल वर्ण वाले जटाधारी हैं दारिद रूपी दुख का नाश करने वाले भगवाई श्युव को मेरा नमन है दारिद दुख दहनायन महाशिवाय जो माता गौरी के अतियंत प्रिय है जो रजनीश्वर अर्था चंद्रमा की कला को धारण करने वाले है जो काल के भी अंतक अर्थात यम रूप हैं, जो नाग राज को कंकन रूप में धारण करने वाले हैं, जो अपने मस्तक पर गंगा को धारण करते हैं, जो गज राज का विमर्दन करने वाले हैं, दारेद्र रूपी दुख का नाश करने वाले भगवान शिव को मेरा नमन है जो भक्ति प्रिय संसार रूपी रोग एवं भय का नाश करने वाले हैं, जो संघार के समय उग्र रूप धारी हैं, दुर्गम भौसागर से पार कराने वाले हैं, जो जोती स्वरूप अपने नाम और गुण के अनुसार सुन्दर निर्त्य करने वाले हैं, दारीद्र रूपी दुख का नाश करने वाले भगवान शिव को मेरा नमन हैं, दारेद्र दुख दहनाय नमह शिवाय, जो बाग के चर्म को धारन करने वाले हैं, चिता भस्म को लगाने वाले हैं, जो भाल में तीसरा नीत्र धारन करने वाले हैं, जो मनियों के कुंडल से सुशोभित हैं, अपने चर्म में नुपुर धारन करने वाले जटा धारी हैं, दारिद रूपी दुख का नाश करने वाले भगवाई शिव को मेरा नमन है दारिद दुख दहनायन महाशिवाय जो पाँच मुखवाले नागराज रूपी आभूशन से सुसजित है जो सुवण के समान किरण वाले हैं आनन्द भूमी अर्थात काशी को वर प्रदान करने वाले हैं जो स्रिष्टी के संघार के लिए तमो गुना विष्ट वाले हैं दारिद रूपी दुख का नाश करने वाले भगवाई शिव को मेरा नमन है दारेद दुख दाहनायन महाशिवाय दारेद दुख दाहनायन महाशिवाय जो सूरि को अत्यंत प्रिय हैं जो भव सागर से उधार करने वाले हैं काल के लिए भी महाकाल स्वरूप और जिनकी कमलासन अर्थात ब्रह्मा पूजा करते हैं जो तीम नित्रों को धारण करने वाले हैं शुब लक्षणों से युक्त हैं दारेद रूपी दुख का नाश करने वाले भगवाई शिव को मेरा नमन है जो राम जी को अत्यंत प्रिय रगुनाद जी को वर देने वाले हैं सर्पो के अतिप्रिय हैं भव सागर रूपी नरक से तारने वाले हैं पूणे वालों में अत्यंत पूणे वाले हैं जिनकी समस्त देवता पूजा करते हैं दारेद रूपी दुख का नाश करने वाले भगवाई शिव को मेरा नमन है दारेद दुख दहनायन महाशिवाय दारेद दुख दहनायन महाशिवाय जो मुक्त जनों की स्वामी रूप हैं चारो पुर्शार्थों का फल देने वाले हैं जिन्हें गीत अत्यंत प्रिय है और नंदी जिनका वाहन हैं गज चर्म को वस्त्र रूप में धारण करने वाले हैं महेश्वर हैं दारेद रूपी दुख का नाश करने वाले भगवाई शिव को मेरा नमन है भगवान शिव को मेरा नमन है दारीद्र दुख दहनायन महाशिवाय दारीद्र दुख दहनायन महाशिवाय दारे द्रदुख दानायन महा शिवाय हे भगवाई शंकर हमारी सारी दरद्रता को दूर करिए हमें सुक संपदा प्रधान करिए चै शिवशंभू इती वशिष्ट विरचितम दारीद्र दहन शिवस्तोत्रम संपोणं इस प्रकार महर्षी वशिष्ट द्वारा रचित दारीद्र दहन शिवस्तोत्र संपोण हुआ